फंडामेंटल एग्रो साइंस सेंटर के तत्वधान में मंगलवार को टाउन होल अरडिया में जीला भर के किसानों के लिए एक दिवस्य प्रिशिक्षन कारीकरम का आयूजन किया गया इस प्रेशिक्सन में जीला भर से आई किसानों को और शदी पोधों की खेती को बढ़ावाद देने के मकसद से किया गया था जानकारी देते वें फंडामेंटल एग्रु साइंस के जीला ध्यक्ष आदिल हुसेन ने बताया कि सीमान चल के जीलों में और शदी खेती की काफी अच्छी समभावना है ऐसे में अरडया में भी इस खेती की काफी समभावना है उन्होंने बताया कि केसर के बाद वनिला की खेती करने से किसानों को काफी लाब मिलेगा वनिला के लिए अरडिया की भूमी काफी बहतर है ऐसे में यहां की किसान इसकी खेती कर अपनी आमदनी में काफे विर्दी कर सकते हैं आदिल ने बताया कि वनिला 40-50,000 रुपिये प्रती कीरो बिगता है इसी को लेकर आज इस प्रेशिक्षन का आयूजन किया गया था जिसका मकसद पूरे प्लान की जानकारी किसानों को बलब्द कराना था वनिला को लेकर किसानों में भाड़ी उत्साह देखा गया अज ये कारिश करम हम लोगों ने आयूजित किया था ये Fundamental Aigro Science Center के ततवा धान में ये प्रोग्राम किया गया और इसमें वनिला कल्टीफिर्सन को लेकर के हम लोगों ने इस प्रोग्राम को किया ताकि लोगों के अंदर में एवार्डनेस आ सके आइखुली यहाँ पर यहां पर क्या बहुत जगहोँ पर लोग वैनिला के बारे में नहीं जा आई तो वैनिला क्या है पहले तो हमें इसके बारे में जानकारी दिया और उसी के लिए आज हमने प्रोग्राम भी किया कि ताके लोगों तक यह बात पहुचे यह मैसेज पहुचे कि वैनिला भी एक प्लांट है और इसका इंपोर्टेंस है और काफी कॉस्टली प्रोडक्ट है यानि केसर के बाद अगर किसी का कॉस्ट है तो वह वैनिला का है इस एरिये में ज्यादा देखा जाता मक्का दान लिओं के लोग खेजी करते हैं वनिला की खेजी करें तो कितना किसानों को पाइड़ा होगी यह हम लोग का जो टार्गेट है कि अगर कोई किसान पांच प्लांट ही अपने पास अगर प्लांटेशन करता है उसका प्लांट की पनी हुई है तो उसको सवरोजगार मिलेगा और एक तरह सवरोजगार भी हम लोग सर्जन कर रहे हैं बहुत सारे लोग हमारे अनिंप्लाइड है वह इसमें जुड़ करके उनको भी बेनिफिट मिलता है इसका आप आये इसके लिए बहुत-बहुत हमें संस्ता के तरफ से आपका हार्दी का भी जंदन करते हैं यह फंडमेंटल एक्रो साइंस सेंटर एक फॉलंट्य और और यह उस धीये पाउधें पर काम करती है रिसर्च करती है और संधान करती है और जमीनी अस्तर पर लोगों को इसे लवानमीत करती है अरहरिया जिला में जिसे आ किसानों का परशिक्षन था हमारे जो परतिनीदी थे उनके पर मोकावी परशिक्षन था और हम लोग निरंतर और दिलों में इसी तरह का परशिक्षन देते आये हैं कुशिसी मांचल लगभग यह अंतिम जिस्तिक था एक और जिला हमारा किसंद्गंज बचा हुआ है इसक खेती के माद्यम से किसानों की क्रे सक्ती में दास गुना इजाफा हो सकती है त्यूकर भैनीला अपने आप में इतना महंगा मसाला है केसर के बाद दूसरे स्रेनी का महंगा मसाला है भैनीला के जो बिन्स होते हैं उनको हम इसके टेक्निकल लंग्विज में पौर्ट्स बोलते हैं तो ये चालीस हजार से लेके साथ हजार उपै बरती केजी होता लेकिन वो बिन्स हमें चौबिस महीने के बाद पराप्त होगे तो उसके पहले हमारे यहां लगवत साथ से आठ महीने में एक बार इसका बाई प्रोड़क्ट निकलेगा जिसे हम उसको कोतपाद कहते हैं और वह अंतराज़्टिय बजार में छे से आठ हजार उपै परती कीलो दिखता है और वह क्रीपर उसका बोलते हैं और वह हमें लगता है कि किसानों के पास हम तो आठ महीना कह रहे हैं लेकिन अगर पोशन अच्छे से देते हैं तो कम समय में भी उनको प्राप्त हो जाएगा और उससे उनकी आमदैनी लगमख डेज लाग तुपे होगी जुके धान गेहू की खेती परंपरागत करते करते लोगों ने देख लिया है और उसको वही करना है इसका खेती बहुत लंबा चोड़ा नहीं करना है तीस वाई पंदरा में घर के बगल में दर्वाजे के बगल में या बाड़ी जो होता है सबजियां जहां करेला कदवा ने नुआ उगाते हैं बस उसी जगा पर करनी है इसलिए इसलिए सब्दी रूची है इसके ने क्या कोई विशें ट्रेणिंग भी दे जाएगी के साब बस परसिक्षन के बिना तो कुछ नहीं होता है और परसिक्षन समय समय पर चलता ही रहेगा अरणिया का लकजीरियस होटल ग्लेशियर अब आपकी सेवा में तयार है ग्लेशियर होटल में आपको एक से बढ़कर एक लकजीरियस रूम की व्यवस्था उपलब्ध है यहां पर Classic Suit Room AC, महराजा Suit Room AC, Super Deluxe Room AC, Deluxe Room Non AC, Standard Room AC, Standard Room Non AC एवं Dormetry Bed, Meeting Hall AC, Conference Hall AC, Restaurant एवं लिप्ट आदी के सुविधा उपलब्द है Classic Suit AC, महराजा Suit AC, Super Deluxe AC रूम के साथ Breakfast Free है हमारा पता है Zero Mile Petrol Pump के सामने अरड़्या Mobile No. 980-1073-344